नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें और इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। वर्ष 2021 का वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक जारी। विद्युत मंत्रालय ने विद्युत क्षेत्र में साइबर सुरक्षा के दिशा निर्देश जारी किए। उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया कि लोक अदालतों के पास गुण दोष के आधार पर निर्णय लेने की अधिकारिता नहीं है। महिला और बाल विकास मंत्रालय ने पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए और सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्वतः संज्ञान लेने की शक्ति को यथावत रखा। आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। वर्ष 2021 का वैश्विक बहुआयामी निर्धनता सूचकांक जारी हुआ है। इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड निर्धनता एवं मानव विकास पहल द्वारा जारी किया जाता है। एमपीआई लोगों द्वारा उनके दैनिक जीवन में अनुभव किए गए विभिन्न अभावों का विश्लेषण करके निर्धनता का मापन करता है। इस वर्ष एमपीआई द्वारा 109 देशों में बहुआयामी निर्धनता की जाँच की गई है। उपलब्ध जानकारी के साथ 41 देशों के लिए निर्जातीयता या नस्ल या जाति के आधार पर निर्धनता का अलग अलग परिदृश्य प्रस्तुत किया गया है। निर्धनता के तीन आयामों की बात करें तो इसमें स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर को शामिल किया जाता है। स्वास्थ्य के तहत इसमें पोषण और शिशु मृत्यु दर को ध्यान में रखा जाता है। शिक्षा के तहत स्कूली शिक्षा के वर्ष और स्कूलों में उपस्थिति देखी जाती है। वहीं जीवन स्तर में खाना बनाने का ईंधन, स्वच्छता, पेयजल, विद्युत आपूर्ति, आवास और संपत्ति को देखा जाता है। इस रिपोर्ट ने कई निष्कर्ष जारी किए हैं, जिनमें बताया गया है कि 109 देशों में 1.3 बिलियन लोग बहुआयामी रूप से निर्धन हैं। इनमें से आधे लगभग 18 वर्ष से कम आयु के किशोर हैं। लगभग पिचासी प्रतिशत बहुआयामी निर्धन लोग उपसहारा अफ्रीका और दक्षिण एशिया में अधिवासित हैं। बहुआयामी निर्धनता से पीड़ित लोगों की सर्वाधिक संख्या तीन देशों में है, भारत, नाइजीरिया और पाकिस्तान। कुछ मामलों में निर्जातीय और नस्लीय समूहों में बहुआयामी निर्धनता में व्याप्त असमानताएं भौगोलिक उपराष्ट्रीय क्षेत्रों में व्याप्त असमानताओं से कहीं ज्यादा हैं। भारत में छह बहुआयामी निर्धन लोगों में से पांच निम्न जनजातियों या निम्न जातियों से संबंधित हैं। विश्व भर में लगभग दो तिहाई बहुआयामी निर्धन यानी कि लगभग 836 मिलियन बहुआयामी निर्धन ऐसे घरों में रहते हैं जहां किसी भी महिला या लड़की ने कम से कम छह वर्ष की स्कूली शिक्षा पूर्ण नहीं की है। रिपोर्ट में ये भी निष्कर्ष दिया गया है कि 70 देशों ने प्रस्तुत समयावधियों में से कम से कम एक समयावधि के दौरान एमपीआई मूल्य में सांख्यिकीय रूप से महत्वपूर्ण गिरावट दर्शाई है। इसमें सबसे तीव्र परिवर्तन सियरा लियोन की स्थिति में आया है। इसके उपरांत टोगो का स्थान है।
अगली खबर विद्युत मंत्रालय और साइबर सुरक्षा दोनों से संबंधित है। विद्युत मंत्रालय ने विद्युत क्षेत्र में साइबर सुरक्षा के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। ये दिशा निर्देश विद्युत क्षेत्र में विभिन्न उपयोगिताओं में साइबर सुरक्षा से जुड़ी तैयारियों के लिए आवश्यक कार्रवाई निर्धारित करेंगे ताकि विद्युत क्षेत्र के लिए साइबर सुरक्षा तैयारियों के स्तर में वृद्धि की जा सके। इससे पहले विद्युत मंत्रालय ने भारतीय विद्युत क्षेत्र में साइबर सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए छह क्षेत्र आधारित कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम यानी सर्ट गठित की थी। इसमें तापीय क्षेत्र में वितरण की बात करें तो विद्युत मंत्रालय द्वारा गठित छह क्षेत्र आधारित कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीमें हैं। जलीय क्षेत्र में पारेषण और नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में ग्रिड संचालन। आइए अब जानते हैं इन दिशा निर्देशों की प्रमुख विशेषताएं। सबसे पहले जानते हैं कि इसकी एप्लीकेबिलिटी यानी प्रयोज्यता क्या होगी। दरअसल ये दिशा निर्देश सभी उत्तरदायी संस्थाओं जैसे कि पारेषण और उत्पादन इकाइयों, इनके साथ साथ सिस्टम इंटीग्रेटर्स, उपकरण निर्माता, आपूर्तिकर्ता या विक्रेता, सेवा प्रदाता तथा आईटी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर मूल उपकरण निर्माताओं पर लागू होंगे। ये दिशा निर्देश साइबर आश्वासन ढांचे का निर्माण करेंगे, विनिर्माण ढांचे को मजबूत करेंगे, सुरक्षा से संबंधित खतरों की पूर्व चेतावनी के लिए तंत्र स्थापित करेंगे, सुभेद्यता प्रबंधन और सुरक्षा संबंधी खतरों के विरुद्ध प्रतिक्रिया प्रदान करने में सहायता करेंगे। इसके अलावा दूरस्थ संचालन और सेवाओं को सुरक्षा प्रदान करेंगे। ये दिशा निर्देश निर्दिष्ट विश्वसनीय स्रोतों से विश्वसनीय उत्पादों की अनिवार्य सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आधारित खरीद को अनिवार्य करते हैं। साथ ही उत्पादन के परिनियोजन से पहले मैलवेयर या हार्डवेयर ट्रोजन के लिए उनका परीक्षण करना भी आवश्यक बनाते हैं। विद्युत और ऊर्जा क्षेत्र, दूरसंचार, बैंकिंग और वित्त आदि को देश की महत्वपूर्ण अवसंरचना का हिस्सा माना जाता है। क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है कि अर्थव्यवस्था और सरकार के न्यूनतम संचालन के लिए आवश्यक भौतिक और साइबर आधारित प्रणाली। इससे पहुंची कोई भी क्षति देश की राष्ट्रीय सुरक्षा तथा आर्थिक एवं सामाजिक कल्याण को प्रभावित कर सकती है। अगली खबर न्यायपालिका से। उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि लोक अदालतों के पास गुण दोष के आधार पर निर्णय लेने की अधिकारिता नहीं है। स्टेट ऑफिसर बनाम कर्नल एच वी मनकोटिया वाद में उच्चतम न्यायालय ने निर्दिष्ट किया है कि विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के प्रावधानों के तहत लोक अदालत की अधिकारिता विवाद में शामिल पक्षों के बीच समझौता या समाधान निर्धारित करना तथा उसे प्रभावी करना होगा। एक बार समझौता या समाधान विफल हो जाने पर लोक अदालत को उस वाद को उस न्यायालय को दोबारा भेजना होगा जहां से उसका संदर्भ प्राप्त हुआ है। उच्चतम न्यायालय ने यह भी निर्दिष्ट किया है कि लोक अदालतों को गुण दोष के आधार पर किसी मामले का निर्णय करने की कोई अधिकारिता नहीं है। आपको बता दें कि लोक अदालतें वैकल्पिक विवाद निवारण तंत्रों में से एक है। ये एक ऐसा मंच है जहां विधिक न्यायालय में या मुकदमे से पहले स्तर पर लंबित विवादों या मामलों को परस्पर सहमति से निपटाया जाता है। लोक अदालतों को लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज के तहत सांविधिक दर्जा प्रदान किया गया है। लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के तहत लोक अदालतों द्वारा दिए गए निर्णय को एक सिविल न्यायालय का निर्णयादेश माना जाता है। ये निर्णय सभी पक्षों के लिए अंतिम और बाध्यकारी होता है। इस प्रकार के निर्णय के विरुद्ध किसी भी न्यायालय में कोई अपील नहीं की जा सकती है। जब लोक अदालत में मामला दायर किया जाता है तो कोई न्यायालय शुल्क देना नहीं होता है। अगली खबर पेपर वन के महिला एवं बाल विकास से संबंधित है। महिला और बाल विकास मंत्रालय ने पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना को मई 2021 में आरंभ किया गया था। ये योजना उन सभी बच्चों को सहायता देने के लिए लाई गई है जिनके माता पिता दोनों या उत्तरजीवी माता पिता या कानूनी अभिभावक या दत्तक माता पिता की कोविड 19 की वजह से मृत्यु हो गई है। माता पिता की मृत्यु के समय बालक की आयु 18 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस योजना का उद्देश्य बालकों की निरंतर तरीके से व्यापक देखभाल और सुरक्षा सुनिश्चित करना और उनके कल्याण को सक्षम करना है। इसके लिए नोडल एजेंसी है केंद्रीय स्तर पर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, राज्य स्तर पर किशोर न्याय से संबंधित राज्य या संघ राज्य क्षेत्र सरकार का विभाग और जिला स्तर पर जिला मजिस्ट्रेट। योजना के तहत प्रावधानों में होने वाले लाभों में शामिल है बालक के नाम पर सावधि जमा, जिसके तहत पीएम केयर्स एक विशेष रूप से डिजाइन की गई योजना के माध्यम से प्रत्येक बच्चे के लिए 10 लाख रुपए का कोष तैयार करेगा। ये 18 वर्ष की आयु से मासिक वित्तीय सहायता या वजीफा प्रदान करेगा और 23 वर्ष की आयु तक पहुंचने पर उसे कोष की राशि मिल जाएगी। अगला है विद्यालयी शिक्षा 10 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए। नजदीकी केंद्रीय विद्यालय या निजी स्कूल में डे स्कॉलर के रूप में प्रवेश सुनिश्चित करना और यदि बच्चे का दाखिला किसी निजी स्कूल में होता है तो पीएम केयर्स से शिक्षा का अधिकार नियमों के अनुसार फीस दी जाएगी। पीएम केयर्स से वर्दी, पाठ्यपुस्तकों और नोटबुक के लिए भी खर्च का भुगतान किया जाएगा। वहीं तीसरा लाभ है विद्यालयी शिक्षा 11 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए। इसके तहत बच्चों को केंद्र सरकार के किसी भी आवासीय विद्यालय जैसे कि सैनिक स्कूल या नवोदय विद्यालय आदि में प्रवेश दिया जाएगा। यदि बच्चे की देखरेख अभिभावक या दादा दादी या विस्तारित परिवार द्वारा जारी रखी जाती है तो उसे निकटतम केंद्रीय विद्यालय या निजी स्कूल में डे स्कॉलर के रूप में प्रवेश दिलाया जाएगा। इसके अलावा उच्च शिक्षा के लिए सहायता का भी प्रावधान है, जिसमें मौजूदा शिक्षा ऋण के मानदंडों के अनुसार भारत में व्यावसायिक पाठ्यक्रमों या उच्च शिक्षा के लिए शिक्षा ऋण दिलाने में बच्चे की सहायता की जाएगी। इस ऋण पर लगने वाले ब्याज का भुगतान पीएम केयर्स द्वारा किया जाएगा या केंद्र या राज्य सरकार की योजनाओं के तहत स्नातक या व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के लिए शिक्षण शुल्क या पाठ्यक्रम शुल्क के बराबर की छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। जो बच्चे मौजूदा छात्रवृत्ति योजनाओं के तहत पात्र नहीं हैं, उनके लिए पीएम केयर्स एक समकक्ष छात्रवृत्ति प्रदान करेगा। स्वास्थ्य बीमा।
सभी बालकों को आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत लाभार्थी के रूप में नामांकित किया जाएगा। इसमें पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर शामिल होगा और बच्चों के 18 वर्ष की आयु तक पहुंचने तक प्रीमियम राशि का भुगतान पीएम केयर्स से किया जाएगा। अगली खबर न्यायिक क्षेत्र से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय ने राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्वतः संज्ञान लेने की शक्ति को बरकरार रखा है। शीर्ष न्यायालय ने इस तर्क को खारिज कर दिया है कि एनजीटी अपनी स्वतः प्रेरणा से कार्य नहीं कर सकता या न्यायिक समीक्षा की शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता या फिर अपने कार्यों के निर्वहन में स्वतः संज्ञान से कार्य नहीं कर सकता। आपको बता दें कि पर्यावरण के संबंध में अनुच्छेद 21 को लागू करने के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत एनजीटी की स्थापना की गई है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत जीवन के अधिकार का हिस्सा है। एनजीटी की सार्वजनिक रूप से यह जिम्मेदारी है कि वो स्वच्छ पर्यावरण के मूल अधिकार की रक्षा के लिए अगर जरूरी है तो कार्रवाई आरंभ करे। इसके अलावा प्रक्रियात्मक कानून इसके प्रकार्यों में बाधक नहीं होने चाहिए। विधिवत प्रक्रिया व्यक्तियों के अधिकारों, कर्तव्यों और उत्तरदायित्वों को स्थापित करती है, जबकि प्रक्रियात्मक कानून उन पद्धतियों, प्रथाओं और रीतियों को स्थापित करता है जिनमें न्यायालयी कार्रवाई संपन्न होती है। उदाहरण के लिए एनजीटी के मामले में प्रक्रियात्मक अभाव की वजह से स्वप्रेरणा से कार्रवाई करने में असमर्थ हो जाना मूल अधिकारों के साथ समझौता हो सकता है। एनजीटी द्वारा संबोधित की जाने वाली व्यापक सामाजिक चिंताओं ने न्यायालय को उद्देश्यपूर्ण व्याख्या का विकल्प चुनने के लिए प्रेरित किया है। वैधानिक व्याख्या के उद्देश्यपूर्ण दृष्टिकोण में विधान या कानून के प्रयोजन पर विचार करना शामिल है। इस मामले में ये पर्यावरण का संरक्षण है। आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021। अब्दुल रजाक गुरनाह को साहित्य के नोबेल पुरस्कार 2021 के लिए विजेता के रूप में नामित किया गया है। वे साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पांचवें अफ्रीकी लेखक बन गए हैं। नोबेल समिति ने गुरनाह को ये पुरस्कार उपनिवेशवाद के प्रभावों तथा संस्कृतियों एवं महाद्वीपों के बीच की खाई में शरणार्थियों की स्थिति के चित्रण के लिए प्रदान किया गया है। रविन्द्रनाथ टैगोर वर्ष 1913 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय थे, जिन्हें साहित्य के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। मुद्रा टूल बॉक्स। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने multilingual dementia research and assessment यानी मुद्रा टूल बॉक्स को पांच भारतीय भाषाओं हिंदी, बंगाली, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम में जारी किया है। मुद्रा टूल बॉक्स एक व्यापक उपकरण है जिसे विशेष रूप से भारतीय आबादी में डिमेंशिया यानी जड़ बुद्धिता के निदान के लिए विकसित किया गया है। इसमें ध्यान और प्रबंधक कार्य, स्मृति, भाषा आदि जैसे संज्ञान के विभिन्न प्रक्षेत्रों का आकलन करने के लिए विभिन्न संज्ञानात्मक परीक्षण शामिल है।
राष्ट्रीय डिजिटल पशुधन मिशन। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के परिसर में राष्ट्रीय डिजिटल पशुधन मिशन के ब्लूप्रिंट का अनावरण किया है। राष्ट्रीय डिजिटल पशुधन मिशन डिजिटल प्लेटफॉर्म को पशुपालन और डेयरी विभाग और एनडीडीबी द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य पशुधन के लिए एक किसान केंद्रित और प्रौद्योगिकी सक्षम पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करना है। इस मिशन में सभी पशुधन की विशिष्ट पहचान की आवश्यकता होगी। इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से किसान अपने स्थान या जोत की परवाह किए बिना किसी भी स्थान से आसानी से बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने में सक्षम हो सकेंगे। इस प्रणाली में सुदृढ़ पशु प्रजनन प्रणाली, पोषण, रोग निगरानी, रोग नियंत्रण कार्यक्रम और पशुओं एवं पशु उत्पादों के लिए एक ट्रेसेबिलिटी तंत्र को भी शामिल किया जाएगा। प्रेशर स्विंग एड्जॉर्प्शन ऑक्सीजन संयंत्र पीएसए। हाल ही में प्रधानमंत्री ने 35 राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों में पीएम केयर्स के तहत स्थापित 35 पीएसए ऑक्सीजन संयंत्र राष्ट्र को समर्पित किए। प्रधानमंत्री ने यह भी कहा है कि पीएसए ऑक्सीजन संयंत्र अब देश के सभी जिलों में चालू हो गए हैं। पीएसए एक अधिशोषण विशोषण चक्र यानी एड्जॉर्प्शन डिसॉर्प्शन साइकिल है। ये घटते दबाव के साथ अवशोषक वहन क्षमता में होने वाली गिरावट से संचालित होता है। पीएसए ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाले संयंत्र मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन के स्रोत होते हैं। इन संयंत्रों में परिवेशी वायु एक ऐसी निस्यंदन प्रणाली से प्रवाहित होती है जिसमें नाइट्रोजन को वायु से अलग करने के लिए पर्याप्त कुल सतही क्षेत्र उपलब्ध होता है, जो कि शेष शुद्ध ऑक्सीजन को एकत्रित कर लेता है। प्रकृति और लोगों के लिए उच्च महत्वाकांक्षी गठबंधन एचएसी। हाल ही में भारत इस गठबंधन में शामिल हुआ है। एचएसी 70 देशों का एक अंतर सरकारी समूह है। ये प्रकृति और लोगों के लिए एक वैश्विक समझौते के निष्पादन की दिशा में प्रयासरत है। इसका केंद्रीय लक्ष्य वर्ष 2030 तक कम से कम विश्व की 30 प्रतिशत भूमि और 30 प्रतिशत महासागरों को संरक्षण प्रदान करना है। भू क्षेत्रों के लिए एचएसी की सह अध्यक्षता कोस्टारिका और फ्रांस द्वारा तथा महासागरीय क्षेत्रों के लिए सह अध्यक्षता यूनाइटेड किंगडम द्वारा की जाती है। थर्टी इंटू थर्टी लक्ष्य एक वैश्विक लक्ष्य है। इसका उद्देश्य प्रजातियों के तीव्र ह्रास को रोकना और महत्वपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा करना है, जो हमारी आर्थिक सुरक्षा के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। नैनोपोर जीन अनुक्रमण ये पुरानी तकनीकों की मदद से किए जाने वाले पहले के विश्लेषणों की तुलना में दीर्घ डीएनए या आरएनए अंशों या खंडों के प्रत्यक्ष एवं वास्तविक समय आधारित विश्लेषण को तीव्र और वहनीय बनाता है। इसका कार्य एक विद्युतीय प्रवाह में होने वाले परिवर्तनों की निगरानी में मदद करना है। ये परिवर्तन न्यूक्लिक एसिड के प्रोटीन के नैनोपोर से गुजरने की वजह से होता है। न्यूक्लिक एसिड जीवन के सभी रूपों के लिए आवश्यक होते हैं। ये सभी कोशिकाओं और वायरस में पाए जाते हैं। न्यूक्लिक एसिड दो प्राकृतिक रूपों में उपलब्ध हैं, जिन्हें डीएनए और आरएनए कहा जाता है। इसमें विशिष्ट डीएनए या आरएनए अनुक्रम प्रदान करने के लिए परिणामी संकेत को डिकोड किया जाता है।
अजेय वॉरियर अभ्यास, ये भारत ब्रिटेन का संयुक्त सैन्य दल वाला सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास है। आइए बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। क्वेटा, पाकिस्तान। हाल ही में बलूचिस्तान के क्वेटा जिले में 5.9 तीव्रता का भूकंप आया था। आपको बता दें कि बलूचिस्तान पाकिस्तान के चार प्रांतों में सबसे बड़ा है। क्वेटा, जिसका पश्तो भाषा में अर्थ होता है किला, अफगानिस्तान सीमा के साथ डूरंड रेखा के निकट उत्तरी बलूचिस्तान में स्थित है। ये कंधार प्रांत के निकट अवस्थित है। ये शहर बोलन दर्रा मार्ग पर स्थित है, जो कभी मध्य एशिया और दक्षिण एशिया के बीच एक प्रवेश द्वार हुआ करता था। ऊपरी सियांग, अरुणाचल प्रदेश। सीमा पर चीन के साथ बढ़ते सैन्य टकरावों के बीच रक्षा मंत्रालय ने अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी सियांग जिले में सैन्य बुनियादी ढांचे की स्थापना के लिए 10 एकड़ की एक सामरिक भूमि के अधिग्रहण का निर्णय लिया है। ऊपरी सियांग जिला एक पहाड़ी क्षेत्र है। यहाँ आदि, मोम्बा, खाम्बा और इदु मिश्मी जनजातियां अधिवासित हैं। साथ ही ये क्षेत्र समृद्ध प्राकृतिक संसाधनों और जैव विविधता से संपन्न है। सियांग नदी, जिसे चीन में यारलुंग जांगबो के नाम से जाना जाता है, इस क्षेत्र में प्रवाहित होने वाली मुख्य नदी है। ये ब्रह्मपुत्र नदी की एक प्रमुख उत्तरी तटीय सहायक नदी है। ऊपरी सियांग क्षेत्र में मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान भी अवस्थित है। यहाँ takin, snow clouded leopard, golden langur, hornbill आदि प्रजातियां पाई जाती हैं। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और मुंह साफ रखिए और टीकाकरण अवश्य करवाइए। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।